नमस्कार दोस्तों, VLE Society में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप एक Aadhaar Enrollment Center खोलना चाहते हैं, काफ़ी दिनों से आधार का काम करना चाहते हैं, लेकिन आपको सही जानकारी नहीं मिल पा रहा है कि किस तरीके से एक नया Aadhaar Enrollment Center आप खोल सकते हो, तो आज इस वीडियो में पूरी चीज़ें आपको बताने वाला हूं। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन जरूर दबाइएगा, बाकी दोस्तों में भी पहुंचाएगा ताकि सभी को इसके बारे में पता चल सके। और अगर इस तरह के नए नए updates हमसे पाना चाहते हैं तो आप VLE Society का मोबाइल ऐप पे डाउनलोड कर सकते हैं। एक लाख से ज़्यादा लोगों ने इसको डाउनलोड कर रखा है और वहाँ पे योजनाओं का लाभ उठा रहे हैं, नई नई चीज़ें जान रहे हैं। ठीक है, तो वहाँ पे आप एक दूसरे की मदद भी कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी दोस्तों जैसे कि मैंने बताया कि अगर आपको एक नया Aadhaar Center खोलना है तो किस तरीके से खोलोगे, तो सबसे पहले उसके लिए आके आपको गूगल पे सर्च कर लेना है Aadhaar Center in bank VLE Society। ठीक है, इतना लिख के आपको सर्च कर लेना है गूगल पे। जैसे सर्च करोगे तो एक तो सबसे पहले आ जाएगा CSC Aadhaar update centre UCL centre registration process. ठीक है, तो अगर आप एक csc vle हैं तो सबसे पहले मैं प्रेफर करूंगा कि आप अगर csc आधार UCL का अप्रूवल आपको मिल रहा है तो वहां से कर लीजिए, बहुत अच्छा है। नहीं तो तीसरे नंबर पे आपको देखो how to start an Aadhaar enrolment centre in a bank, ठीक है, ऐसा करके एक लिखा हुआ मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर लेना है। और वहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का आर्टिकल खुल के आ जाएगा, जिसके भीतर आपको कैसे Aadhaar Center ओपन करना है, किस तरीके से, कैसे क्या चीज़ें होंगी, कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा, बैंक के भीतर कैसे अप्रूवल मिलेगा, क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत होती है, सारा सब कुछ मैंने लिख रखा है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि Aadhaar Center के लिए कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत लगेगी, कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा। और साथ ही में मैंने यहाँ पर आपको वीडियो के माध्यम से भी प्रोसेस दे रखा है और ऑफिशियल वेबसाइट दे रखा है, जहाँ पे जाके आप इसके संबंधित जो भी वेबसाइट है वहाँ पे जाके अपना इन्वेस्टमेंट कैलकुलेट कर सकते हो, बेसिकली कि कितना इन्वेस्टमेंट आपको लगने वाला है। ठीक है, जैसे कि मैंने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कैलकुलेटर पे क्लिक किया तो जो बैंक के भीतर आपको Aadhaar Center खोलने के लिए परमिशन देता है वो कंपनी है यहाँ पे IPS ई सर्विसेज करके कंपनी है, जिसके भीतर अगर आप जाओगे तो किस बैंक के भीतर आप अपना नियरेस्ट जो भी बैंक है, क्योंकि ये वाला Aadhaar Enrollment Center आप अपने csc सेंटर पर नहीं ओपन कर पाएंगे, आपको नज़दीकी बैंक में ही शिफ्ट करके वहाँ पे काम करना पड़ेगा। उसके लिए आपको जो है कितना क्या इन्वेस्टमेंट लगने वाला है, किस तरीके से काम होगा, यहाँ पे आपके नियरेस्ट में जो भी बैंक है जिसके यहाँ पे भी आप काम कर सकते हैं उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद अपना यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा, जैसे कि यूपी ईस्ट में यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ। और वो करने के बाद यहाँ पे जैसे मैंने टिक किया तो यहाँ पे देखिए Aadhaar services के भीतर इस बैंक के भीतर आप नया इनरोलमेंट कर पाएंगे, अपडेट कर पाएंगे, प्रिंट आउट निकाल पाएंगे। ठीक है, आधार इंक्वायरी सर्विसेज और special Aadhaar download, black and white print out, ये सारा सब कुछ कर पाएंगे अगर आप इसके Aadhaar Seva Kendra के साथ पे जुड़ते हैं तो। ठीक है, और यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट क्या लगने वाला है, तो ये इतनी इतनी चीज़ें आपको इनसे ख़रीदनी होती हैं। अगर आपके पास पहले से हैं तो वो चीज़ें आप इनसे नहीं भी खरीद सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ अगर आपको समझ में आ जाती है कि इतना इन्वेस्टमेंट करके हम किसी बैंक में शिफ्ट करके काम कर सकते हैं, तो आप जो है यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले आप जो भी बैंक है उस बैंक के ब्रांच मैनेजर से जाके कांटेक्ट करिए कि हम आपके यहाँ पे आधार का काम करना चाहते हैं, वहाँ पे आप हमें अगर स्पेस उपलब्ध करवा दें तो यहाँ पे लोगों को आसपास में आधार बनवाने के लिए काफ़ी दिक्कत होता है, काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है, तो हम आपके यहाँ पे बैठ के जो है आधार का काम कर सकते हैं। ठीक है, अगर वो परमिशन दे देते हैं तो जो मैंने उसी आर्टिकल में लिंक दिया है आपको, और उसके बाद उस लिंक पे क्लिक करके आपको यहाँ पे इंक्वायरी फॉर्म फिल कर देना है सिंपली से। और ये इंक्वायरी फॉर्म फिल करने के बाद आपको इनकी तरफ से कॉल आएगा और वहाँ पे आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी चीज़ें आपको पूछनी है, जिस तरीके से जो कुछ है वो सारा सब कुछ क्लियर करने के बाद आप इसमें अगर आपको समझ में आती हैं चीज़ें तो आप आगे बढ़ सकते हैं। और बैंक के भीतर अगर आपको काम मिलता है, आपके लिए सारी चीज़ें रहती हैं तो वो कर सकते हैं। बाकी ये कंपनी यहाँ पे पैन कार्ड और बाकी e governance services, GST, company registration वगैरह का भी काम करती है, तो उसके बारे में भी आप देख सकते हैं। और वहाँ पे Aadhaar enrollment के लिए भी सर्विस ये देती है, तो वहाँ से भी आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ये चीज़ आशा करता हूँ आपको चीज़ समझ में आ गई होंगी। बाकी इसके ऊपर मैंने डिटेल आर्टिकल लिख दिया है VLE Society की वेबसाइट पे, वहाँ पे डायरेक्टली जाकर न्यूज़ सेक्शन में जब विजिट करोगे तो आपको देखो यहाँ पे ये इसके रिलेटेड आर्टिकल मिल जाएगा और आप VLE Society मोबाइल ऐप के माध्यम से हमसे जुड़ सकते हैं। तो आशा करता हूँ आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।